बॉलीवुड की चंचल और हसीन अभिनेत्री लीना चंदावरकर ने सत्तर और अस्सी के दशक में खूब नाम कमाया। वहीं इन्होंने बॉलीवुड को कई सुपरहिट फिल्में दी, जैसे जालिम, डाकू और जवान, रखवाला और उन्नीस सौ इकहत्तर की महबूब की मेहंदी शामिल हैं। लेकिन आज भी इनके बारे में कई ऐसी बातें हैं जो फैंस और दर्शक नहीं जानते, जैसे इनके पति कौन है, कहाँ रहते हैं, आज कैसे दिखते हैं। तो दोस्तों, जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। और अगर आप लीना चंदावरकर के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। चलिए पहले थोड़ा सा लीना चंदावरकर के बारे में जान लेते हैं। शायद ही किसी को पता होगा कि जब स्कूल में पूछा गया कि आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो, तो उसमें लीना चंदावरकर ने कहा कि मैं बड़ी होकर एक अभिनेत्री बनना चाहूंगी, जिसकी वजह से टीचर ने उन्हें खूब मारा और उसकी वजह थी फिल्मों का चलन ना होना। उस समय फिल्मों को अच्छा नहीं माना जाता था, जिसकी वजह से लीना चंदावरकर को इस बात पर टीचर ने मारा और सजा के तौर पर उन्हें क्लास में सबसे पीछे बैठने की सजा दी गई। वही कहते हैं ना कि जब आप एक बार सच्चे मन से सपना देख लो तो वो सच करे बिना आपकी आत्मा को शांति नहीं मिलती। ऐसा ही कुछ लीना चंदावरकर के साथ भी हुआ। एक टैलेंट कॉन्टेस्ट के दौरान लीना वहां पर जाना चाहती थी, पर उनके माता-पिता नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी फिल्मों में जाए। तो वहीं लीना चंदावरकर के पर नाना ने उनके माता-पिता को समझाया कि आपकी आपकी बेटी एकदम सही रास्ते पे है, इसे टैलेंट हंट में जाने दो, वरना कई लोग तो घर छोड़कर भाग जाते हैं और अपनी जिंदगी खराब कर लेते हैं। ये बात सुनने के बाद उनके माता-पिता ने उन्हें वहां जाने की इजाजत दे दी। फिर क्या, लीना की किस्मत चमक गई और वहां अपना कदम उन्होंने फिल्मी दुनिया में रख लिया। खैर, ये तो थी लीना चंदावरकर की कुछ अनसुनी अनदेखी बातें। अगर हम बात करें इनके पति की, तो वो कौन है, कहाँ रहते हैं, आज कैसे दिखते हैं, आपको बता दें फिल्मी करियर की तरह लीना चंदावरकर का निजी जीवन उतना खास नहीं था। जहां लीना चंदावरकर एक विधवा थी, तो वहीं उनके पति Kishore Kumar तीन तीन औरतों के पहले ही पति बन चुके थे। लेकिन जब Kishore Kumar का दिल लीना चंदावरकर पे आया तो उन्होंने ठान लिया कि वो इनकी जिंदगी में बहार लाएंगे। फिर क्या, इन दोनों ने एक दूसरे से मिलना शुरू किया और Kishore Kumar ने लीना को अपनी एक फिल्म में काम करने के लिए राजी कर लिया, जिसके बाद इन दोनों का सिलसिला बढ़ता ही चला गया। ये दोनों एक दूसरे के प्यार में इतने खो गए कि इन्होंने शादी करने का फैसला किया। लेकिन परिवार नहीं चाहता था कि लीना किशोर दा से शादी करें, क्योंकि वो पहले ही तीन बार शादी कर चुके थे और उम्र में भी लीना से काफी बड़े थे। लीना ने किसी की बात नहीं मानी और किशोर दा की चौथी पत्नी बन गई। लीना किशोर दा के साथ बेहद खुश थी, लेकिन एक बार फिर उनकी खुशियां काफूर हो गई जब उन्नीस सौ सत्तासी में Kishore Kumar का निधन हो गया और वो आज इस दुनिया में नहीं है। तो क्या आपको इससे पहले इन बातों का पता था? अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।